बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद कर रहे हैं शादी। आखिर आकाश आनंद को मिल गई है दुल्हन। जी हाँ दोस्तों, मैं हूँ इंजीनियर स्नेहा और आप देख रहे हैं the thing. Bahujan Samaj party से बड़ी खबर आ रही है। बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद इनके शादी को लेकर यह खबर है। हालाँकि इसकी पुष्टि बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से आधिकारिक तौर पर नहीं हुई है, ना ही बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी ने इसकी खबर दी है। लेकिन यह खबर चर्चाओं में है, मीडिया के अंदर इस बात को लेकर खबर चल रही है। बता दें कि टीवी नाइन ने एक शो में, शो के दौरान, अंदर की बात के दौरान यह खबर चलाई है कि आकाश आनंद इनकी शादी तय हो गई है। इतना ही नहीं, ट्री सिटी टुडे के नाम पर जो पोर्टल चलता है उस पर भी इस खबर को लेकर बात चल रही है। उन्होंने भी इस बात को कहा है कि आकाश आनंद, जो कि बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं, उनकी शादी तय हो गई है। अब ये शादी तो तय हो गई, लेकिन आखिर लड़की कौन है? बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी के सबसे करीबी अगर कोई है तो उनके भाई आनंद और उनके भतीजे आकाश आनंद है। इसके बाद लगातार आकाश आनंद के लिए बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती दुल्हन ढूंढ रही थी। वहीं बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी की खोज जो है वो पूरी हो चुकी है और फिलहाल बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद इनके लिए दुल्हन मिल गई है। बता दें कि आकाश आनंद इन्होंने लंदन से एमबीए किया है फिनांस में और उसके बाद वो बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी इनके साथ रहते हुए दिखाई दिए। सबसे पहले वो 2017 में सहारनपुर में जो दंगा हुआ था, सहारनपुर कांड हुआ था, उस कांड के दौरान जब बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी दौरे पर जा रही थी, इस दौरान पहली बार आकाश आनंद इन्हें उनके साथ देखा गया। इसके बाद लगातार आकाश आनंद बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष इनके साथ दिख रहे थे। और इतना ही नहीं, जब बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी का गठबंधन हुआ, इस दौरान भी अखिले अखिलेश यादव जब बहन मायावती जी को बधाई देने आए, जन्मदिन की बधाई देने आए थे, उस दौरान भी सतीश चंद्र मिश्रा के साथ आकाश आनंद मौजूद रहे। उसके बाद लगातार आकाश आनंद जो है उन्होंने राजनीतिक जीवन में प्रवेश किया और उन्हें बहुजन समाज पार्टी के माध्यम से समाज में जाना शुरू कर दिया। आकाश आनंद इनको बाद में बहुजन समाज पार्टी का नेशनल कोऑर्डिनेटर भी बनाया गया।
उसके बाद लगातार आकाश आनंद संपूर्ण देश के अंदर बहुजन समाज पार्टी के कारवा को लेकर, मिशन मूवमेंट को लेकर काम में लगे हुए दिख रहे थे। हालाँकि चर्चा ये भी चल रही थी कि आकाश आनंद ही बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी इनके राजनीतिक उत्तराधिकारी हो सकते हैं, लेकिन बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी ने कहा कि अब तक ऐसा फैसला उन्होंने नहीं लिया है। उन्होंने इनकार कर दिया कि आकाश आनंद ही भविष्य में बहुजन समाज पार्टी के या फिर उनके राजनीतिक उत्तराधिकारी हो सकते हैं। फिलहाल अब चर्चा ये चल रही है कि जो आकाश आनंद है बहुजन समाज पार्टी के कद्दावर नेता है, नंबर दो की हैसियत पार्टी में रखते हैं, राष्ट्रीय स्तर पर आकाश आनंद को बड़ा मान है और अब आकाश आनंद शादी कर रहे हैं। आकाश आनंद शादी जिनसे कर रहे हैं वो बहुजन समाज की ही बेटी है, बहुजन समाज से ही ताल्लुक रखती है। जिस दलित समुदाय के आइकन बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी है, उसी समाज से बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन मायावती इन्होंने आकाश आनंद इनके लिए लड़की ढूंढ ली है। लड़की जो है वो बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता की बेटी है। बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता रहे और साथ ही मान्यवर कांशीराम साहब के जमाने से बहुजन समाज पार्टी से जुड़े रहे। साथ ही आज भी बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी के नेतृत्व में लगातार बहुजन समाज पार्टी का काम कर रहे हैं। ऐसे डॉक्टर अशोक सिद्धार्थ इनकी वह बेटी है। डॉक्टर अशोक सिद्धार्थ बहुजन समाज पार्टी के राज्यसभा के सांसद भी रहे हैं। बहुजन समाज पार्टी के तरफ से वो एमएलसी भी इसके पहले चुने गए थे। आज की तारीख में डॉक्टर अशोक सिद्धार्थ जो है वो बहुत सारे प्रदेश के प्रभारी हैं और बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी के करीबी भी माने जाते हैं। उनकी एक बिटिया है, उनकी एक बेटी है जिन्होंने एमबीबीएस किया है और इस एमबीबीएस पढ़ी हुई बेटी को बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती इन्होंने अपने आकाश आनंद भतीजे के लिए पसंद कर लिया है। हालाँकि पूरी बातचीत जो है वो अब तक की कोई सामने नहीं आई है, लेकिन खबर ये है कि बात पक्की हो चुकी है। बता दें कि डॉक्टर अशोक सिद्धार्थ जो है वो बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता रहे, उसके बाद पदाधिकारी बने और अलग-अलग जिम्मेदारी वो निभाते रहे। मान्यवर कांशीराम साहब के समय से ही वो मिशन मूवमेंट से जुड़ गए। वो सरकारी कर्मचारी थे, वो आंखों के डॉक्टर के तौर पर कार्यरत थे, लेकिन बहुजन समाज पार्टी से जुड़ने के बाद उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी और बहुजन समाज पार्टी में संपूर्ण समय देना शुरू कर दिया। वो फारुखाबाद के रहने वाले हैं और उस फारुखाबाद के रहने वाले डॉक्टर अशोक सिद्धार्थ, इनकी जो बेटी है, जिनका एमबीबीएस हो चुका है, जो कि उनकी बेटी भी जो डॉक्टर है, अब वो आने वाले समय में बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद इनकी पत्नी बनने जा रही है। बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी की बहू बनने जा रही है। अब देखना यह बाकी है कि कब बहुजन समाज पार्टी की ओर से इसकी आधिकारिक घोषणा होती है या फिर बहुजन समाज पार्टी की नेता, बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी की तरफ से कब यह आधिकारिक तौर पर घोषणा होती है और कब संपूर्ण देश के अंदर आकाश आनंद इनके शादी की शादी शादी की खुशियों में लोग अब शामिल होने का इंतजार कर रहे हैं। अब देखना यह बाकी है कि कब बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी की ओर से कब यह आधिकारिक घोषणा होती है, आखिर कब आकाश आनंद इनके शादी की तारीख तय होती है और आखिर कौन सी वो तारीख होगी कि आकाश आनंद जो है वो शादी के विवाह बंधन में बंधने वाले हैं। पूरे देश के तरफ से तमाम बहुजन समाज पार्टी के लोग, बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता, बहुजन समाज पार्टी के चाहने वाले और बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती के अनुयायी इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि आखिर कब आधिकारिक तौर पर आकाश आनंद इनके शादी की तारीख तय होकर घोषणा होती है। बहुजन समाज पार्टी की ओर से अब तक कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन ये जो खबर है ये टीवी नाइन की तरफ से एक रिपोर्ट बनाई गई। टीवी नाइन पर अंदर की बात के नाम से एक शो चलता है, उसमें ये रिपोर्ट बनाई गई, उसके आधार पर हम आपको यह जानकारी दे रहे हैं। इतना ही नहीं, ट्री सिटी टुडे इस पोर्टल पर भी इसकी जानकारी दी जा रही है। हालांकि इसकी पुष्टि बहुजन समाज पार्टी की तरफ से नहीं हुई है, लेकिन जब भी कभी बहुजन समाज पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद इनके शादी की घोषणा होती है, इनकी तारीख तय होती है, संपूर्ण देश के अंदर खुशियां जरूर मनाई जाएंगी। इस संदर्भ में आपका क्या ख्याल है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बने रहे the think पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।